फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही आसान तरीका सीख रहे हैं कि मटर को हम पूरे साल कैसे स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि अभी मटर की सीज़न है और बहुत ही फ्रेश फ्रेश हरे हरे मटर आ रहे हैं। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे सबसे ज़्यादा ध्यान देना है कि मटर अच्छे वाले लीजिए, बड़े दाने हो वैसा। यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने पानी लिया है, उसमें थोड़ी सी चीनी और नमक डाल के उबलने रख दिया था। जैसे ही पानी थोड़ा गर्म हो जाता है, उसके अंदर यहाँ पे मैंने मटर ऐड कर दिए हैं। इसको हम करीबन दो ही मिनट रखने हैं, ज़्यादा नहीं रखने हैं। इसको हमें पकाने नहीं है, जस्ट कि हमें इसकी सेल्फ लाइफ एक साल तक स्टोर करने हैं। तो अगर ये प्रोसेस करेंगे तो अच्छे से स्टोर होंगे और कलर भी ऐसा ही रहेगा हरा। यहाँ पे मैंने एक बाउल में चिल्ड वाटर लिया है फ्रिज का, उसी में मैंने मटर डाल दिए हैं। उसके बाद हम दो मिनट बाद वही मटर को एक कॉटन के कपड़े में अच्छे से फैला लेंगे और फ़ैन चालू कर देंगे। और जितना भी मॉइस्चर है उसको मैं यहाँ पे माइक्रोफाइबर क्लॉथ से रिमूव कर रही हूँ। हम स्टोर कर रहे हैं साल के लिए तो बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए मटर में, नहीं तो बिगड़ जाते हैं। और मार्केट में ये ज़िपलॉक बैग बहुत इजीली मिलती है। इसमें यहाँ पे जो भी मैंने मटर सुखाए थे वो सब भर दूँगी। ध्यान रखिए ज़िपलॉक बैग को पूरा नहीं भरना है, थोड़ा सा एयर रहने तक का स्पेस रखिए और धीरे धीरे ज़िप करते जाइए और एयर जितनी भी है जी कोशिश कीजिए सभी की सभी एयर को आप निकाल दीजिए इस तरीके से। देखिए हमारा एक पैकेट रेडी हो चुका है। मैं यहाँ पे करीबन दो से तीन केजी मटर को स्टोर करती हूँ जो मेरे पूरे सालाना चलते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से। और इसको फिर हम डीप फ्रिज में रख देंगे, फ्रिज में नहीं, पर आपको इसको डीप फ्रिज में रखना है। ये दूसरे दिन का वीडियो है। देखिए कलर, मटर का कलर कितना हरा है। ये सस्टेन रहता है पूरे साल ऐसे ही अगर आप स्टोर करते हैं तो। ये छोटी सी टिप्स है कि आप जब भी वापस से यूज़ करके बंद करें ज़िपलॉक तो यहाँ पे एयर नहीं रहनी चाहिए। कुछ इस तरीके से थोड़ा सा दबा के आप एयर को निकाल लीजिए। आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो please do subscribe to my channel Vaidehi's Happy Kitchen and do share to your family.